Hi friends, welcome to Rekha Sanju kitchen corner. Friends, आज हम बनाएँगे आटे की nankhatai बिस्किट और वो भी कढ़ाई में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ले लिया है एक कटोरी आटा, एक कटोरी मैंने ले लिया है चीनी का पाउडर, चार चम्मच desi ghee, दो चम्मच बेसन और एक चम्मच मैंने लिया है कस्टर्ड पाउडर। फ्रेंड्स, आप चाहें तो सिर्फ आटे से भी बना सकते हैं या मैदे से भी बना सकते हैं। हमने इसमें कोई बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर यूज़ नहीं किया है। अब हमने ले लिया एक बोल, इसमें हम यह घी ट्रांसफ़र करेंगे। हमें पिघला हुआ घी नहीं लेना है। घी को फ्रिज में रख के थोड़ी देर ठंडा कर लें, बिल्कुल इस तरह से घी लेना है।
अब हम इसमें चीनी का पाउडर ऐड करेंगे और एक विस्कर की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए, इस तरह से मिक्स करते हुए और लगातार हाथ चलाते हुए हम इसे 10 मिनट तक फेंट लेंगे। इस तरह से लगातार 10 मिनट फेंटने के बाद यह बिल्कुल वाइट हो जाएगा और बिल्कुल इस तरह से दिखाई देगा। हमें बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए पेस्ट की। अब फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे दो बूंद वनीला एसेंस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके बिस्किट बेकरी की तरह एकदम सॉफ्ट बने तो यह स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए 10 मिनट के बाद हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम छलनी से आटा इस तरह से छान लेंगे। आटा अच्छे से छलनी से छान कर ही लें ताकि उसमें कोई लम्स वगैरह ना रहें। इसी तरह से हम बेसन और कस्टर्ड पाउडर को भी छान लेंगे। आपके पास कस्टर्ड पाउडर है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। कस्टर्ड पाउडर से बिस्किट काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं। देखिए हमने सब अच्छे से छान लिया है। अब इसे चम्मच से इस तरह से हम मिक्स करेंगे। जब चम्मच से अच्छे से मिक्स करने के बाद इस तरह से अब हम इसे हाथ से बिल्कुल हल्के हाथों से गूंधेंगे। दो चम्मच हम इसमें दूध डाल लेंगे। बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है, नहीं तो बिस्किट सॉफ्ट नहीं बनेंगे। बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसे मिक्स करके इसका डो बनाएँगे। हमें इसे आटे की तरह नहीं गूंदना है, बिल्कुल हल्के हाथों से ही डो बनाएँ। देखिए कितना सॉफ्ट डो बन गया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढककर फ्रिज में ठंडा होने के लिए रखेंगे। तब तक हम प्लेट में तेल लगा लेंगे। आपके पास बटर पेपर है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं प्लेट की शेप में काट कर। मैंने ये वाइट पेपर तेल लगाकर इस तरह से अच्छे से इसका बटर पेपर हमने बना लिया है।
तो देखिए 10 मिनट के बाद आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम एक चम्मच से इस तरह से बिस्किट की शेप बनाएंगे। आप बिस्किट की शेप चाहे कोई भी बनाएं, लेकिन उसका साइज एक जैसा रखें ताकि सभी बिस्किट अच्छे से सीकें, कोई भी अंदर से कच्चा ना रहे। इस तरह से दूध लगाकर ड्राई फ्रूट से हम इसे गार्निश कर लेंगे। आप बिस्किट की कोई भी शेप बना सकते हैं। देखिए इस तरह से अगर आप चम्मच में ही दबाकर इसकी शेप बनाएंगे तो ये ईजिली बन जाएगी और चम्मच से निकालते ही बिस्किट की शेप बिल्कुल तैयार है। तो इस तरह से बारी-बारी से हम सारे बिस्किट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से सारे बिस्किट बनाकर हमने प्लेट में रख लिए हैं। बिस्किट प्लेट में थोड़ा दूर-दूर ही रखें क्योंकि बेक होने के बाद इनका साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाता है। तो अब हमने कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट पहले प्रीहीट कर लिया है। अब हम इसमें रख देंगे एक कटोरी। आप चाहें तो कोई स्टैंड भी रख सकते हैं और इस पर यह प्लेट सावधानी से रखेंगे। ध्यान से रखें, कढ़ाई गर्म है और कढ़ाई की लिड लगा देंगे। अब हम इन्हें लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक बेक करेंगे। आप कोई दूसरा बर्तन भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे बर्तन भारी होना चाहिए और उसे ऊपर से अच्छे से ढक्कन लगाना है ताकि उसमें अच्छे से हीट हो। थोड़ा बड़ा बर्तन भी ले सकते हैं ताकि सारे बिस्किट एक साथ बेक कर सकें। जैसे जैसे बिस्किट पकेंगे आप देखेंगे कि बिस्किट का साइज़ पहले से काफ़ी बड़ा हो गया है। तो अब हम इसकी लिड हटा कर देखेंगे। देखिए बिस्किट अच्छे से सिक गए हैं। ये बिस्किट 15 से 20 मिनट के बीच में अच्छे से बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें चेक करेंगे। देखिए नीचे से देखने पर पता चल रहा है कि बिस्किट अच्छे से सिक गया है। इन्हें गरम-गरम ना छेड़ें, नहीं तो इनकी शेप ख़राब हो जाएगी। इन्हें 3-4 घंटे अच्छे से ठंडा करने के बाद ही एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करें। ये 15 से 20 दिन बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस तरह से आप बेकरी से भी बढ़िया बिस्किट घर में ही बनाएं और एंजॉय करें। Thanks for watching.